Hello students, welcome to Study Centre with Devrishi Bhardwaj. Today's math question for you is, in the above question point C is called a midpoint of line segment AB. Prove that every line segment has one and only one midpoint. देखो क्या कहा है इस क्वेश्चन में, इसमें कहा है कि जो पॉइंट सी है वो mid point है ए बी का, ठीक है। तो हमको प्रूव करना है कि every line segment has one and only one mid point, कि किसी भी लाइन सेगमेंट का केवल एक ही mid point हो सकता है। देखो वैसे तो हमको पता है ऑलरेडी कि कोई भी लाइन सेगमेंट होगा, जैसे ए बी है तो इसका एक ही mid point होगा। ऐसा तो नहीं कि यहाँ पर एक पॉइंट यहाँ पर हो जाएगा, दूसरा पॉइंट यहाँ पर हो जाएगा, वो भी mid point हो जाएगा। वो कोई और पॉइंट कह सकते हैं, लेकिन वो mid point तो नहीं होगा ना, बीच में तो कोई एक ही पॉइंट हो सकता है बिल्कुल, ठीक है। लेकिन हमको अब ये प्रूव करना है मैथमेटिक्स तरीके से, ठीक है। तो अब जब प्रूव करना है तो हम, हमको पता है, फिर भी हमको मैथमेटिक्स तरीके से ही दिखाना पड़ेगा। हम ये नहीं कह सकते कि हाँ ऐसा ही होता है, हमको भी प्रूव करके दिखाना है कि ये एक ही हो सकता है। तो हम क्या करते हैं, इसने कहा है कि एक ही हो सकता है, ऐसा प्रूव करो, तो हम ये मान के चलते हैं कि चलो एक से ज़्यादा है, ठीक है। हमने सपोज एज्यूम कर लिया, अगर हम हमारा हमने जो अजम्पशन किया है कि नहीं एक से ज़्यादा हैं, ये गलत हो जाता है तो प्रूव हो जाएगा कि एक ही हो सकता है। तो हम तो पहले अभी ये मान के चलते हैं कि एक से ज़्यादा है, हमको पता तो है कि एक ही होता है, लेकिन हम ये मान के चलते हैं कि एक से ज़्यादा है, ठीक है। हमने दो पॉइंट मान लिए कि सी और डी दो mid point है, किसके, ए बी के, यानी ए बी के दो mid point हमने मान लिए कि सी भी इसका mid point है ए बी का, और डी भी इसका mid point है, ठीक है। अब देखो जब सी mid point हम कहते हैं तो क्या होगा, A C is equal to C B होगा कि नहीं होगा, क्योंकि mid point का मीनिंग ये है कि बिल्कुल बीच में है तो उसके लेफ्ट में है और उसके राइट में इक्वल होगा, तो हम बोल सकते हैं A C is equal to B C, okay. जब A C is equal to B C तो हमने ये इक्वेशन यहाँ पे लिख दी। अब हम क्या करते हैं, हम एक काम करते हैं कि ए सी में हम क्या कर देते हैं, दोनों साइड में ए सी ऐड कर देते हैं। हम ऐसा कर सकते हैं ना, कोई भी इक्वेशन है अगर उसके लेफ्ट और राइट में इक्वल चीज़ ऐड करते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो हमने क्या किया, यहाँ पर लेफ्ट में ए सी ऐड कर दिया और सी बी के राइट में भी हमने ए सी ऐड कर दिया, ठीक है, ओके। अब देखो क्या होगा, हमने सी बी को बस बी सी करके लिख दिया है तो उससे कोई कंफ्यूजन होने वाली बात नहीं है। A C plus A C two A C हो गया, ओके। और राइट में देखो बी सी तो ये था ही, और हमने ए सी भी ऐड किया तो बी सी बी सी और हमने ए सी ऐड कर दिया है तो ये प्लस ए सी हो गया। अब देखो मैं थोड़ा आपको यहाँ पे और अच्छे से समझा देता हूँ। ए सी प्लस ए सी कितना हो जाएगा लेफ्ट में, मैं इसको लिख सकता हूँ ना, मैं थोड़ा नीचे के स्टेप्स अवॉइड कर दूंगा, आपको इजी समझ में आ जाएगा। तो टू ए सी हो जाएगा लेफ्ट में, समझ में आ रहा है ना, मैंने इन दोनों ए सी को ऐड कर दिया।
ठीक है। अब राइट में ये जो B C plus A C है इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो बी सी यहाँ से यहाँ तक है और ए सी यहाँ से यहाँ तक है, अगर इन दोनों को प्लस करते हैं तो ए बी हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा राइट में, इक्वल टू ए बी। अब मैं आपको समझा रहा हूँ, मैं सारे पॉइंट्स नीचे के अवॉइड कर दूंगा, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये लाइन क्लियर हो गई कि two A C is equal to A B, ठीक है ना। ये टू ए सी इसका डबल कर देते हैं तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, ए बी के इक्वल हो जाएगा। ओके, चलो मैं नीचे के कुछ पॉइंट्स अवॉइड करता हूँ, आपको सीधा ले चलता हूँ अब इसके आगे, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया है। अब इसको याद रखना है आपको कि ए सी का डबल क्या है, ए बी है। अब ऐसे ही हम क्या करते हैं, जब ये सी मिड पॉइंट मानते हैं हम, हमने क्या कहा सी क्या है, मिड पॉइंट है, तो क्या होगा, सी को मान कर लिया, अब डी को मानते हैं कि डी मिड पॉइंट है तो क्या होगा। तो जैसे अभी हमने यहाँ पे ये सब किया था ऐसे ही हम डी के साथ करेंगे। अगर डी मिड पॉइंट है तो क्या होगा, इसके लेफ्ट में, डी के लेफ्ट में क्या है ए डी, और डी के राइट में क्या है डी बी, इक्वल होंगे। जैसे यहाँ पर A C is equal to C B था, ऐसे फिर क्या हो जाएगा A D is equal to D B हो जाएगा। तो बस ऐसी इक्वेशन बना देनी है। यहाँ से हमको क्या बना देंगे हम, A D is equal to D B. और जैसे हमने क्या किया था उसमें दोनों साइड में पहले इसमें ए सी ऐड किया था, इसमें हम फिर से ए डी ऐड कर देंगे। अगर हम ए डी ऐड कर देते हैं दोनों साइड में तो क्या होगा, तो लेफ्ट वाला पार्ट तो क्या हो जाएगा, टू ए डी हो जाएगा। ओके, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। और राइट वाला पार्ट क्या हो जाएगा, वो बी डी तो पहले से ही था, हमने उसमें भी ए डी ऐड किया है तो बी डी तो पहले से ही था, अब ए डी ऐड कर दिया तो पूरा कितना हो गया, ए बी हो गया। तो सिमिलरली जैसे हमने इस इक्वेशन को सॉल्व किया है ऐसे ही हम सेकंड इक्वेशन भी बना लेंगे। सेकंड इक्वेशन क्या हो जाएगी, मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पे समझा रहा हूँ ताकि आपको एक ही साथ समझ में आ सके। टू ए डी, इस बार हम डी को मिड पॉइंट मान के कर रहे हैं ना, तो A D is equal to क्या हो जाएगा, B D plus D A था वो, तो क्या हो जाएगा, ए बी ही हो जाएगा। ये दो बार दो लाइन क्लियर हो गई। अगर ये दो लाइन समझ में नहीं आई है तो एक बार आप मेरी वीडियो को फिर से पीछे करके देख लो, अदरवाइज मैं वैसे बता देता हूँ आपको, फिर से एक बार समझाता हूँ आपको थोड़ा सा। देखो पहले मैं सी को मिड पॉइंट मान के हमने किया तो A C is equal to C B था, दोनों साइड में A C A C add किया तो ए सी का तो डबल हो गया लेफ्ट में, और राइट में क्या हो गया, सी बी तो पहले से ही था, ए सी इसमें ऐड किया तो क्या हो गया, बी सी में हमने ए सी और ऐड कर दिया तो ए बी हो गया। तो एक क्वेश्चन बन गई, ए सी का double is equal to A B. ऐसे ही हमने डी को मिड पॉइंट मान के किया तो लेफ्ट में क्या था पहले A D is equal to D B, अब इसमें लेफ्ट में भी हमने ए डी को ऐड कर दिया और राइट में भी हम फिर ए डी को ऐड करेंगे क्योंकि हम सेम चीज़ ऐड कर सकते हैं। हमने सेम चीज़ ऐड की तो क्या हो जाएगा, लेफ्ट में तो हो गया टू ए डी, ये लिख दिया, और राइट में पहले से बी डी था और हमने क्या किया, ए डी ऐड किया तो B D plus A D मतलब ए बी हो गया राइट में। तो हमारे पास ये दो इक्वेशन बन गई।
ठीक है, अब दो इक्वेशन बन गए। अब देखो इन इक्वेशन के राइट पार्ट क्या है, इक्वल है, A B is equal to A B, इसमें भी ए बी, तो हम भी बोल सकते हैं A B to A C के इक्वल भी है और A B to A D के इक्वल भी है। इसका मतलब क्या है, टू ए सी और टू ए डी इक्वल होंगे। टू ए सी और टू ए डी इक्वल होंगे कि नहीं होंगे? ठीक है, हम बोल सकते हैं टू ए सी और टू ए डी क्या होंगे। देखो सबसे नीचे आ जाओ, मैंने सारे स्टेप्स आपके अवॉइड करा दिए। अब दूसरे मेथड से थोड़ा मैंने यहाँ पे बता दिया आपको, और आपको इसलिए बताया कि देखो थ्योरी मैं इसको लाइन वाइज लाइन पढ़ के बता दूं मैंने यहाँ पे क्या लिखा है क्या नहीं लिखा है, लेकिन अब मैं आपको सीधा समझा रहा हूँ तो आप समझ सकते हो। बाकी रूल्स आप यहाँ से देख के लिख सकते हो कि कैसे कैसे ये क्वेश्चन किया है। ठीक है, अब देखो लास्ट में क्या आ गया, two A C is equal to two A D. ठीक है, ऐसा अगर हम देखो दोनों साइड से टू को कट कर सकते हैं। ठीक है, इसका मीनिंग क्या है, A C is equal to A D आ जाएगा। इससे ये पता चलता है कि जो ए सी और ए डी इक्वल कब हो सकते हैं, ये तभी पॉसिबल है ए सी और ए डी। देखो हम, मैं ये कहता हूँ आपसे कि ए सी और ए डी इक्वल हैं, जबकि ये एक ही लाइन के अंदर है। हमने ऐसे तो माना था ना कि ए सी ये मान लिया, ए यहाँ पे क्या है सी था और आपके आगे डी था, लास्ट में यहाँ पे बी था। अब हम कह रहे हैं कि ए सी और ए डी इक्वल हैं, तो ऐसा पॉसिबल कब हो सकता है? ऐसा पॉसिबल तभी हो सकता है जब सी और डी क्या हो, ये दो पॉइंट ना हो कि एक ही पॉइंट हो, अदरवाइज इक्वल कभी नहीं होंगे। ठीक है ना, इक्वल कभी नहीं होंगे। इक्वल तभी हो सकते हैं जब सी और डी क्या हो, तो अलग-अलग पॉइंट ना हो, एक ही पॉइंट हो। ठीक है, तो बस ये प्रूफ हो गया। इसका मतलब जो हमने एज्यूम किया था, हमने क्या एज्यूम किया था कि ए बी के मतलब किसी लाइन सेगमेंट के हमने दो पॉइंट मान के चले थे सी और डी, तो हमारा जो एजम्पशन था वो क्या हो गया, गलत हो गया, रॉन्ग हो गया। ठीक है, और जैसे ये रॉन्ग हुआ तो हमारी जो इक्वेशन, मतलब हमने जो ये प्रूव करना था कि एक ही mid point हो सकता है, वो प्रूव हो जाता है। ठीक है, I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। देखो थोड़ा लेंथी हो गया, समझ में नहीं आया हो तो एक बार फिर से समझने की कोशिश करो, बहुत ईजी है, बहुत आसान है, आप एक बार और समझने की कोशिश करो तो अच्छे समझ में आ जाएगा। ठीक है, और वीडियो अच्छी लगी हो, समझ में आ गया हो तो don't forget to like, share and subscribe, and thanks for watching.